I, Ravneet Singh Bittu, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established.
Ludhiana Lok Sabha seat से चुनाव हारने के बावजूद रवनीत सिंह बिट्टू को pm modi ने अपनी टीम में जगह दी है। उन्हें राज्य मंत्री बनाया गया है। पंजाब में अरुण जेटली, हरदीप पुरी के बाद हारकर भी मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले बिट्टू तीसरे सांसद हैं। इसी साल छब्बीस मार्च को बिट्टू कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे। बीजेपी में आने के पचहत्तर दिन बाद ही उन्हें यह तोहफा मिल गया, वह भी तब जब पंजाब में छब्बीस साल बाद बीजेपी को एक भी सीट नहीं मिली है। विधानसभा में भी महज दो विधायक होने के कारण बीजेपी यहां से उन्हें राज्यसभा भेजने की स्थिति में भी नहीं है। ऐसे में सवाल सबके जहन में है कि आखिर बिट्टू को फिर मंत्री क्यों बनाया गया और pm modi ने उन्हें अपनी कैबिनेट में शामिल क्यों किया। लोकसभा चुनाव में बीजेपी के लिए पंजाब से इस बार अच्छी खबर नहीं आई। पार्टी एक भी सीट नहीं जीत सकी, जबकि दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में बीजेपी को पंजाब में करीब साढ़े नौ फीसदी वोट के साथ दो सीटें मिली थी। इस बार बीजेपी ने अपना वोट प्रतिशत तो बढ़ाया है, लेकिन एक भी सीट नहीं जीत सकी। खुद बिट्टू भी अपना लुधियाना सीट नहीं बचा पाए। बिट्टू पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री बेअंत सिंह के पोते हैं। बिट्टू इससे पहले कांग्रेस के टिकट पर दो हज़ार चौदह का चुनाव आनंदपुर साहिब से और दो हज़ार उन्नीस का चुनाव लुधियाना से जीत चुके हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान वे कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए और लुधियाना से चुनाव भी लड़े, लेकिन कांग्रेस नेता अमरिंदर सिंह राजा वडिंग ने उन्हें करीब बीस हजार वोटों से हरा दिया। लेकिन बिट्टू चुनाव हार कर भी किस्मत के सिकंदर बन गए हैं। उन्हें मोदी मंत्रिमंडल में जगह मिली है। जिस तरह चुनाव हारने के बाद भी pm modi ने उन्हें अपनी टीम में शामिल किया है, उसे लेकर सब हैरान हैं। समझा जा रहा है कि गठबंधन की सरकार होने और तमाम दबाव के बाद भी pm modi अपनी भविष्य की रणनीति का संकेत देने में कामयाब रहे हैं। उन्होंने अपनी टीम में ऐसे नए चेहरों को शामिल किया है जो लोकसभा चुनाव तो हार गए हैं, पर भविष्य में अपने अपने राज्यों में बीजेपी का चेहरा बन सकते हैं। इनमें प्रमुख नाम रवनीत सिंह बिट्टू का है। संकेत मिल रहे हैं कि पंजाब में वे बीजेपी का बड़ा चेहरा बन सकते हैं। बिट्टू को चुनाव के बाद बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। इसके संकेत लोकसभा चुनाव के प्रचार के दौरान लुधियाना की रैली में पूर्व गृह मंत्री अमित शाह ने दे दिया था और कहा था कि आप लोग रवनीत सिंह बिट्टू को वोट देकर जिताइए, मैं जल्द ही बिट्टू को बड़ा आदमी बनाऊंगा।
भाइयों बहनों, आज मैं अपील करने आया हूं, ये रवनीत बिट्टू को लुधियाने से दिल्ली की संसद में भेजिए, इसको बड़ा आदमी बनाने का काम मैं करूंगा, मैं करूंगा।
मंत्री पद का शपथ लेने और राज्य में बीजेपी का बड़ा चेहरा बनने के बारे में बिट्टू क्या बता रहे हैं, ये सुनिए।
काम कोई हो, आप एक मिनिस्ट्री में पहुंच जाएं, आप एक मंत्री बन जाएं, और उससे बड़ी बात क्या हो सकती है। और वो भी ना आप एम पी हैं ना कुछ हैं, फिर भी आपको शपथ दिलवा दें प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी, तो इससे बड़ी बात पंजाब के लिए और मेरे लिए कोई हो ही नहीं सकती।
अमित शाह जो बोलते हैं वो करते हैं। उन्होंने सरेआम लुधियाना में ये बात कही कि इनको जिता कर लाओ, बड़ा आदमी मैं बनाऊंगा।
देखो, उनकी यारी, उनकी दोस्ती, उनका प्यार माना गया है और वो ही उन्होंने करके दिखा दिया। जो वो कहते हैं उससे कभी वो पीछे नहीं हटते। चाहे अब मैं तो सोचता था भी अब अगर मैं जीत के आता तो मुझे बनाते, अब जो उन्होंने वादा किया था वो कैसे निभाएंगे, लेकिन फिर भी जब नाम आया तो पता चला अमित शाह अमित शाह जी हैं।
पंजाब को कैसे बदलेंगे, इस पर भी बिट्टू की राय बिल्कुल साफ है।
जो मुश्किल स्टेट यू पी बिहार वो हम सुधार लेके तो पंजाब क्यों नहीं सुधार सकते हम। तो पर लेकिन बात ये थी यहां तक कोई पहुंचे तो सही। हमने बीजेपी, हम दोनों कैंडिडेट खड़े हैं, डिस्ट्रिक्ट लुधियाना हमारा पड़ता है, गेजाराम जी फतेहगढ़ साहब से लड़े और मैं लुधियाना से लड़ा। हमें ये भरोसा ही था हंड्रेड परसेंट। हम सब लोग कांग्रेस में थे, लेकिन कांग्रेस ने कभी पंजाब के लिए सोचा ही नहीं कुछ। ये खास तौर पे हमारे वाल्मीकि समाज से हैं, बहुत बड़ा एक नाम है इनका, तो इसलिए सारे समूह एक तरफ बीजेपी के साथ खड़े हैं भी हर को ये है भी वहां पे नशा अगर, और वहीं पे अमित शाह ने अनाउंस किया भाई एक ऑफिस है हमारा नारकोटिक्स ब्यूरो का, हम सत्रह ऑफिस खोलेंगे हर डिस्ट्रिक्ट में। अब देखना जिस दिन वो ऑफिस खुलेंगे और वहां पे आप सोचते हो कोई नशे वाला दिख जाएगा, कोई कोई नेक्सस उनका दिख जाएगा। अगर कोई होगा वो उठा के डिब्रूगढ़ जेल में होगा, अगर वहां होगा वो तिहाड़ में होगा, अगर वहां कोई होगा तो वो मध्य प्रदेश में होगा। तो इसलिए सत्रह दफ्तर खुलने एक बहुत बड़ा महत्वता है पंजाब के लिए, ड्रग्स के लिए। और दूसरे काम जो करने हैं, फंड लेके जाना है, वो मेरा काम है। इंडस्ट्री इंडस्ट्री के बहुत बड़े इश्यू हैं, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर वहां पे गए, उन्होंने खुल सबसे वादा किया। और जैसे कि आपने कहा भाई किसानों का किसानों का मुद्दा मैं खुद अपने कंधों पे उसे उठा के सेंटर से सब चीजें हल करवाऊंगा। मैं आपके माध्यम से ये किसानों को विश्वास दिलवाता हूं।
बिट्टू के जरिए पार्टी को राज्य में एक स्थानीय सिख चेहरा मिल गया है, जिनकी राज्य में बहुत लोकप्रियता है। दूसरी बात यह समझी जा रही है कि ravneet singh bittu के परिवार का पंजाब में अच्छा खासा सियासी रसूख है। उनके दादा बेअंत सिंह कांग्रेस के कद्दावर नेता थे। उन्हें पंजाब में आतंकवाद खत्म करने का श्रेय दिया जाता है। वे आतंकी हमले में ही मारे भी गए थे।
पंजाब में बेअंत सिंह का नाम आज भी बड़े सम्मान से लिया जाता है। पंजाब के लोग आज भी बिट्टू में दिवंगत मुख्यमंत्री बेअंत सिंह की झलक देखते हैं। समझा जा रहा है कि ravneet singh bittu के जरिए बीजेपी की कोशिश उनके दादा की विरासत को भुनाने की है और पार्टी को उम्मीद है कि पंजाब में दो हज़ार सत्ताईस में विधानसभा चुनाव से पहले तक बिट्टू पार्टी में जान फूंक देंगे। बीजेपी ने रवनीत बिट्टू को पंजाब से टीम मोदी में लेकर पंजाब में जाट सिख चेहरे को आगे लाकर सूबे की भावी राजनीति की तस्वीर बनानी शुरू कर दी है। देखना होगा कि बिट्टू इन उम्मीदों पर कितने खरे उतरते हैं। TIMES now Navbharat digital की रिपोर्ट।